हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand G K very easy tricks में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड विधानसभा भर्ती के बारे में, जो कि भर्ती घोटाला हुआ था, उसके जो 250 के करीबन दोस्तों पद थे वह भर्तियाँ रद्द कर दी हैं हमारी विधानसभा सचिव खंडूड़ी जी ने। और दूसरी जो हमारी न्यूज़ है दोस्तों वह रहने वाली है Ukpsc के अपकमिंग एग्जाम्स को लेकर के, ठीक है, उसका भी एक आज नोटिफिकेशन आया हुआ है, तो इनके बारे में हम दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइटल, विधानसभा में ढाई सौ बैकडोर भर्तियाँ रद्द हो गई हैं और सचिव जो हैं, विधानसभा सचिव जो हैं वह सस्पेंड हो गए हैं। दो सौ चौदह पेज की रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है और व्यक्तिगत आवेदनों पर ही कर दी गई नियुक्तियां, किसी भी प्रकार का कोई विज्ञापन नहीं निकाला गया, न ही परीक्षाएं कराई गई और इस प्रकार से 250 कुल पदों पर जो भर्तियां हुई थी उनको रद्द करने का फैसला लिया है विधानसभा अध्यक्ष जो है हमारी खंडूड़ी जी उनके द्वारा, ठीक है। और शासन से इसका अनुमोदन मांगा गया है, जैसे ही शासन से अनुमोदन मिल जाता है यह सभी भर्तियां आपकी दोस्तों रद्द हो जाएंगी। और कल आपने काफ़ी वीडियोज भी इस पर वायरल हुई, जो लोग वहाँ पर कार्य कर रहे थे बहुत लंबे समय से उनको भी निकाला गया है। तो ढाई सौ ये जो बैकडोर भर्ती भर्तियां थी यह रद्द हो गई हैं। 2016 में इसमें डेढ़ सौ भर्तियां हुई थी, 2020 में छः भर्तियां हुई थी तथा 2021 में इसमें बहत्तर नियुक्तियां हुई थी और उपनल से भी इसमें 22 भर्तियां हुई थी। यह सभी भर्तियां निरस्त कर दी गई हैं उत्तराखंड शासन के द्वारा या आप कह सकते हैं विधानसभा अध्यक्ष जी के द्वारा अभी, और शासन से अनुमोदन मांगा गया और अनुमोदन भी मिल जाएगा। तो आप फिलहाल ये मान के चल सकते हैं कि ये सभी भर्तियाँ आपके कैंसिल हो गई हैं। इन पर दोबारा से दोस्तों फॉर्म निकाले जाएंगे विभागों की आवश्यकता के अनुसार और दोबारा से फिर सभी कैंडिडेट को इसका मौका मिलेगा। तो पहले हम न्यूज़ के बारे में पढ़ लेते हैं दोस्तों कि उत्तराखंड विधानसभा के अध्यक्ष ऋतु खंडूड़ी भूषण ने विधानसभा की बैकडोर में हुई 250 भर्तियां रद्द कर दी हैं। इसमें 228 तदर्थ तथा 22 उपनल के माध्यम से हुई नियुक्तियां शामिल हैं। वहीं विधानसभा सचिव मुकेश सिंघल को तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया गया है तथा उनके खिलाफ अलग से जांच बैठा दी गई है कि उन्होंने किस प्रकार से नियुक्तियां कर दी, ठीक है। इसी के साथ शुक्रवार को विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूड़ी ने विधानसभा में प्रेस वार्ता बुलाई। उन्होंने बताया कि विधानसभा में हुई भर्तियों की जांच के लिए बनी तीन सदस्यीय विशेषज्ञ जांच कमेटी ने अपनी रिपोर्ट दे दी है। इस रिपोर्ट की सिफारिश के आधार पर उन्होंने 2016 में हुई डेढ़ सौ भर्तियां, 2020 में हुई छः भर्तियां और 2021 में हुई बहत्तर और उपनल के माध्यम से हुई 22 भर्तियों को रद्द कर दिया है। और इसी के साथ साथ दोस्तों जाँच उन्होंने कहा कि समिति ने अपनी जांच में यह भी पाया है कि इन भर्तियों में नियमों का पालन नहीं किया गया है और न ही विज्ञप्ति निकाली गई है और न ही इसके ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। अपनाई गई यह प्रक्रिया संविधान के अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 16 का उल्लंघन करती है और इसी को देखते हुए दोस्तों ये भर्तियां आपकी कैंसिल हो गई हैं और सिफारिश पर लग गई है सीएम की मुहर। तो यहाँ पर भी एक न्यूज़ आप पढ़ सकते हैं कि विधानसभा में नियुक्तियों को रद्द करने को लेकर प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। मैं नियमित जांच कराने के लिए विधानसभा अध्यक्ष को बधाई देता हूं। भ्रष्टाचार के खिलाफ अभियान में सदन एकमात्र एकजुट है और यह निर्णय लिया गया। तो सीएम साहब ने यहाँ पे मंजूरी भी दे दी है दोस्तों। ये आपके ढाई सौ के ढाई सौ पद अब रद्द हो गए हैं और आप भविष्य में दोस्तों इस पर वैकेंसी के हिसाब से पद निकाले जाएँगे। यहाँ पर कुंजवाल जी का भी बयान आया हुआ है कि मैंने गलत किया, जनता ने मुझे सजा दी, कुंजवाल की अभी मैं तो सीट में होनी। बाकी 2021 में निकली 32 भर्तियाँ, जो 32 पदों पर दोस्तों भर्ती निकाली गई थी, जिसमें आपने देखा होगा कि करीबी नेताओं के करीबियों की वाइफ या उनकी बहन या उनके रिश्तेदार लगे हुए थे, तो वो भर्तियाँ भी आपकी निरस्त कर दी गई हैं। तो ये सभी भर्तियाँ आप दोस्तों आपकी दोबारा होगी। बाकी हाईकोर्ट में कैविएट दाखिल करे सरकार, एक ये ऑप्शन है सर गवर्नमेंट के पास में कि कोर्ट में ये मामले ज़्यादा आगे फंसे ना या कोर्ट से इस पर स्टे ना मिले, इस कारण कैविएट डालने को सोचेगी सरकार। और विधानसभा अध्यक्ष को हटाए गए कर्मियों ने घेरा और इस पर काफ़ी अभी लंबी वार्ता भी चल रही है दोस्तों, क्योंकि जो लोग हटाए गए हैं वो पहले से जॉब में हैं और कहीं ना कहीं एक बहुत बड़े जैक के साथ वो लोग जॉब में लगे थे, तो उनको हटाना कहीं ना कहीं टफ होगा, इसीलिए हाईकोर्ट में कैविएट दाखिल करने के ऊपर विचार करेगी सरकार, ठीक है। कुंजवाल और अग्रवाल के कार्यकाल में हुई थी ये विवादित भर्तियाँ, इसलिए कुंजवाल और अग्रवाल भी हो सकता है कि जांच के दायरे में आएंगे। और अग्रवाल जी की तो सीट भी अभी जो अभी कैबिनेट के पद हैं उनके पास में, वो भी उनसे छीने जा सकते हैं। 2011 से पहले की भर्तियों पर विधिक राय के बाद में कार्रवाई की जाएगी, लेकिन जो ये दोस्तों 250 के आसपास पद हैं ये आपके बिल्कुल कैंसिल हो गए हैं, ठीक है। त्रिवेंद्र सिंह रावत जी का भी यहाँ पे बयान आया है, कुछ गलत होता है तो ठीक करने वाले भी होते हैं, तो त्रिवेंद्र सिंह रावत जी के कार्यकाल में भी ये चीज़ें हुई थी, तो कहीं ना कहीं उन्होंने भी अपना स्टेटमेंट दिया हुआ है। बाकी दोस्तों ये थी आपके विधानसभा की जो ढाई सौ भर्तियाँ कैंसिल हो गई हैं। और दूसरा जो दोस्तों आपका मुख्य नोटिफिकेशन है वो मैं आपको पहले बता देता हूँ, वो है दोस्तों जिन भर्तियों में पहले शुल्क दिया अब उनके आवेदन होंगे निःशुल्क, और इसके लिए शासन ने दोस्तों आदेश भी जारी कर दिया है और नई भर्तियों में जो भी नए लोग फॉर्म भरेंगे उनसे शुल्क लिया जाएगा। तो इसके बारे में भी दोस्तों हम बात कर लेते हैं। जिन उम्मीदवारों ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की भर्तियों में आवेदन में शुल्क दिया था उनसे लोक सेवा आयोग अब कोई शुल्क नहीं लेगा, केवल नई भर्तियों व नए आवेदकों से ही शुल्क लिया जाएगा। जो भी पहली बार फॉर्म भरेंगे दोस्तों उनसे यह शुल्क लिया जाएगा। शासन के द्वारा यह आदेश भी जारी कर दिया गया है। इस महीने समूह की तेईस भर्तियों के लिए राज्य लोक सेवा आयोग को अधिकृत किया गया था। इसमें कई भर्तियां ऐसी थी जिसमें यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा आवेदन कराए जा चुके हैं और भर्तियों के लिए यूकेपीएससी के द्वारा उस पर ऑनलाइन आवेदन आप मांगा जाएगा, लेकिन ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने पहले से फॉर्म भरा हुआ था उनसे किसी प्रकार की कोई फीस नहीं ली जाएगी, ठीक है। और जो नए अभ्यर्थी हैं, नए भर्ती या जो नई भर्तियां आएंगी और नए उम्मीदवार होंगे उनसे ही शुल्क यहाँ पर लिया जाएगा। अपर सचिव ललित मोहन रयाल ने इस संबंध में आयोग के सचिव को आदेश भेज दिया है। गौरतलब है कि अमर उजाला ने बाईस सितंबर के अंक में इस खबर को प्रकाशित भी किया था, ठीक है। और आयु सीमा पर दोस्तों जो बड़ा सवाल है वह भी कल आपने न्यूज़ में मैंने आपको बताया था कि आयु सीमा जो लोग उस टाइम पे एग्जाम मतलब फॉर्म भरने के लिए वैलिड थे वही लोग दोस्तों इस बार भी वैलिड होंगे। लेकिन उसमें दोस्तों एक और क्राइटेरिया था कि उस टाइम कोरोना काल के कारण एक साल की एक्स्ट्रा छूट भी दी गई थी, तो आयु सीमा पर अभी निर्णय नहीं हुआ है शासन के द्वारा, लेकिन आयु सीमा पर भी दोस्तों जल्द से जल्द निर्णय हो जाएगा। जिन भी अभ्यर्थियों ने पहले फॉर्म भरा हुआ था उनको टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं दोस्तों, आप अभी भी फॉर्म भर सकते हैं। अभी के हिसाब से भले ही आप ओवर एज क्यों ना हो जाएँ, लेकिन उस टाइम के क्राइटेरिया के हिसाब से ही आपका फॉर्म निकलेगा, आप उसकी बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, ठीक है।
बाकी महिला क्षैतिज आरक्षण के ऊपर दोस्तों एक बहुत बड़ा बवाल मचा हुआ है। सरकार लाएगी अध्यादेश और सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला सरकार के द्वारा किया गया है, ठीक है, अध्यादेश के माध्यम से, ठीक है, यानी कि अध्यादेश तैयार करके सुप्रीम कोर्ट जाएगी राज्य सरकार, ठीक है। और दोस्तों पेपर लीक की दागी आरएमएस टेक्नो कंपनी को आयोग ने कर दिया डिबार, यानी कि अब दोस्तों आपके आरएमएस टेक्नो सॉल्यूशन कंपनी एक वीडियो वीडियो में बहुत बड़ा घोटाला हुआ सचिवालय सुरक्षाकर्मी में भी, उस कंपनी के मतलब वो तो आयोग में ही पेपर छपे थे, उसमें भी वन दरोगा में भी मामले सामने आ रहे हैं। तो दोस्तों ये जो आरएमएस टेक्नो कंपनी है इसे आयोग ने डिबार कर दिया, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि इनसे आप भविष्य में कोई भी एग्जाम नहीं कराया जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर कुंजवाल जी का एक बयान आ रखा है विधानसभा के साथ साथ ही दोस्तों कि जिनकी नौकरी गई उनका कोई कसूर नहीं है, मैंने गलत किया, मुझे जनता ने घर बैठाकर सजा दी है, तो जिनकी नौकरी गई तो उनका कसूर नहीं है। तो आप लोगों को ये पहले सोचना चाहिए था, क्योंकि कहीं ना कहीं इससे जो मेहनती छात्र हैं उनके साथ में भी अन्याय हो रहा है और जो लोग जुगाड़ू तरीके से जॉब पा लेते हैं उनके साथ में ये एक अच्छी न्यूज़ थी। तो कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ेगा। ढाई सौ जो कर्मी अभी काम कर रहे हैं विधानसभा में, अगर उनको बाहर किया जाएगा तो कहीं ना कहीं वो भी अपने हकों के लिए आवाज़ उठाएंगे। लेकिन देखते हैं दोस्तों इस मामले में आगे क्या होता है। बाकी निलंबन के साथ ही बड़ी जो हमारी विधानसभा सचिव मुकेश सिंघल की मुश्किल है, क्योंकि इनकी भी आप पर्सनल जांच होनी है, ठीक है। नहीं भर्ती का विज्ञापन निकाला, नहीं परीक्षा कराई, व्यक्तिगत पत्रों पर ही बांट दी नौकरियां। और पत्र किस प्रकार से लिखे गए थे आपने पढ़ा ही है, आपने सुना ही है कि मेरे परिवार में कोई कमाने वाला नहीं है, आय का साधन नहीं है, इसलिए मुझे जॉब प्रदान करने की कृपा करें। और इस प्रकार की एप्लीकेशन में हमारे विधानसभा में लोग जॉब कर रहे हैं और अच्छी खासी सैलरी ले रहे हैं। तो कहीं ना कहीं दोस्तों एक अच्छी खबर है, आर्टिकल चौदह और आर्टिकल सोलह का जो हमारा उल्लंघन है, समानता का आधारित अधिकार और अवसर की समानता वाला है, उसके तहत दोस्तों ये आपकी भर्तियां आपकी निरस्त कर दी गई हैं और दोबारा से फिर शासन के हिसाब से इस पर भर्तियां निकाली जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर एक स्टेटमेंट भी आया है कि जितनी ज़रूरत होगी उतने ही पद निकाले जाएंगे और नए सिरे से ढांचा तय होगा और नए सिरे से फिर ये आपके सारे एग्जाम्स होंगे, ठीक है। बाकी जाँच समिति ने पकड़ी थी बहुत सारी गड़बड़ियाँ, ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है दोस्तों। बाकी आपको बताइए उत्तराखंड पीसीएस प्री में दोबारा से रिजल्ट रिवाइज हो गया है और बड़ा खतरनाक सा सिस्टम चल रहा है पीसीएस में, मतलब Ukpsc के द्वारा भी कि अभी छब्बीस सौ अड़तीस और अभ्यर्थियों को मौका मिल गया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें तीन से चार बार तो इसका रिजल्ट ही जारी हो चुका है, अभी भी पता नहीं है कि आगे भविष्य में एक और रिजल्ट आ सकता है, ठीक है। बाकी दरोगा भर्ती को लेकर के एक न्यूज़ है दोस्तों कि शासन ने विजिलेंस को मुकदमा दर्ज करने की अनुमति दे दी है और पैंतीस दरोगाओं के ओएमआर सीट में गड़बड़ी होने की आशंका है और पंद्रह के नाम आपका विजिलेंस को सौंप दिए हैं। अगर ये पंद्रह लोग दोस्तों चिन्हित हो जाते हैं तो इनको तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया जाएगा और अगर इनके ऊपर जो कार्रवाई हो रही है अगर उसे सत्य मान लिया जाता है और ये कहीं ना कहीं फर्जी तरीके से दरोगा बने हुए हैं, कुमाऊं मंडल में भी ऐसे कई सारे लोग हैं, तो उनके खिलाफ भी जांच की बात सामने आ रही है। तो ये चीज़ें अभी बाद में दोस्तों फाइनली पता लगेंगी कि क्या-क्या होना है, ठीक है। बाकी विधानसभा वाली न्यूज़ मैंने आपको बता दी है दोस्तों। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thanks for watching video, see you next time. धन्यवाद आपका, और आपकी कोई राय है तो आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। धन्यवाद।